गोंधिया सिले के देवरी तैसिल के देवरी स्थित वन परिक्षेत अधिकारी कारले के समी पिछले 30 मही से वन विभाग द्वारा वन निवासियों को ग्राम सभा वन हक कानून से वनचित रखने वन उपच का लाब ना देने वही वन विभाग द्वारा बरबरता पूर्ण अनुसूचित जमाती वा अन्य पारम परिक वन निवासियों के साथ अन्याय को लेकर वन विभाग के खिलाव जारी वन हक धारकों के आमरन अंशन को जिले के पूर्व पालक मंतरी डॉक्टर परि वया मंशन पर बैठ कर अधिकारियों को देवरी तलब किया देवरी के तैसिल कारेले में वन निवासियों की योग्य मांगो को लेकर जिलाधिकारी चिन में गौत मारे पुलिस अधिक्षक निखिल पिंगले डिएफो कुलराज सिंग वन अधिकारी तेंदु कैम सद्गीर स्डियों देवरी अनमोल सागर के साथ बैठक लेकर अंशन करताओ की विविद मांगों पर लंबी चर्चा की गई चर्चा की दोरान पूर्वल पालक मंत्री डॉक्टर फूके के साथ एडविकेट गोडे विरिंदर बाडा अंजन कर पूर्व विधायक संजे पूराम सहीत अंचन करताओ की मौजुदगी रही बैठक में अनुसुचित जमातिव इतर पारंपरिक वन निवासी अधिनियम 2006, वनियम 2008 एवं सुधारित नियम 2012, वन हक काईदा 2006, अन्वे ग्राम सभा को प्राप्त स्वामित हक के अधिकार अधिनियम में वन विभाग द्वारा आ रही बाधाओ ग्राम सभा वन हक अधिकार के किसारों पर कारवाई करने, ग्राम सभा को वन उपजित तेंदुपता संकलन करने का अधिकार होते हुए, वन विभाग द्वारा लक्षर रत करने के टीपी, संकलन, बिकरी, आधी पर रोक लगाने, ग्राम महासभा में, समाविष्ट येर्मा गोंदी, किशोरी, उचेपुर्व महुगाओं के वन हक दावों के प्रलंबित मामलू पर सकरात्मक चोचा हुई, चोचा में इस बैठक में जिलाधीकारी की उपस्तिती में आपसी समिनवे के तहट वन विभाग द्वारा निर्नेली आ गया कि जो प्रक्रिया ग् पूर्व नवंबर तक पूर्ण करने पर सहमती के साथ चोचा हुई, इस बैठक में ग्राम सभा के अंशन धारकों में नारायन सरा में, गोपाल, कोरेटी, मडावी गुरुजी, धनुष, जनबंदु, सहित अनेक लोगों का समाविश रहा, NBCN News के लिए अभिशेग भटनागर की रिपोर्ट